हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में सेल यानी कि कोशिका को देखने वाले हैं। आप में से जो भी लोग bihar daroga की तैयारी कर रहे हैं, बिहार पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, आप लोग ध्यान रखिए आज का यह क्लास आपके एग्जामिनेशन के व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज के इस क्लास में आप कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है पहले उसे देख लीजिए, फिर कुछ वन लाइनर को देखिएगा और उसके बाद आपको 150 प्लस एमसीक्यू लगाना है, यानी कि 150 से ज़्यादा प्रश्नों का संग्रह सेल टॉपिक से लिया गया है। आज आप इस क्लास में उसे देख लीजिए, अच्छे से आप उसे लगा लीजिए, अपना मार्क्स भी आप काउंट करते चलिएगा, आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आप अगर इस तरह का और भी क्लास देखना चाहते हो आप एक बार प्लेलिस्ट आकर ज़रूर चेक कर लीजिएगा। दरोगा के लिए, बिहार पुलिस के लिए क्लास यहाँ पर अवेलेबल है, तो आप लोग उसे भी ज़रूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास के पॉइंट नंबर फर्स्ट, जो कि मोस्ट वीवीआई है। सबसे पहले इसे समझिए और यहीं से आपको एमसीक्यूज भी देखने को मिलेगा, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। आज के इस क्लास के जो जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे वन लाइनर हैं उसे आप पहले देख लीजिए। सजीवों का अध्ययन जीव विज्ञान कहलाता है। जीव विज्ञान के जनक अरस्तु हैं। जीव विज्ञान को दो शाखाओं में बांटते हैं, एक है आपका जूलॉजी, दूसरा है बॉटनी। जूलॉजी क्या होता है समझिए, इसके अंतर्गत जंतुओं का अध्ययन करते हैं। बॉटनी क्या होता है, इसके अंतर्गत पेड़ पौधों का अध्ययन किया जाता है। ध्यान रखिएगा, जूलॉजी में आपका जंतुओं का अध्ययन होता है और बॉटनी में आपका पेड़ पौधों का अध्ययन किया जाता है। बॉटनी का अगर जनक पूछेगा तो थियोफ्रेस्ट्स करके बताना है, यही थे। बॉटनी के जनक के रूप में आप किसे जानते हो तो थियोफ्रेस्ट्स नाम आपको ध्यान रख लेना है। आ जाइए समझिए कोशिका को। कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है। कोशिका प्रत्येक जीवधारी की संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई होती है। प्रत्येक जीवधारी का शरीर कोशिका से मिलकर बना हुआ है। हर एक जो जीवधारी है ना, इसका शरीर किससे मिलकर बना है? कोशिका यानी कि सेल से मिलकर बना हुआ है। सबसे पहले कोशिका की खोज 1665 ईस्वी में रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था। सबसे पहले कोशिका की खोज 1665 में रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने किया था, किंतु इन्होंने मृत कोशिका की खोज की थी। ध्यान रखेंगे, रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिका की खोज की थी। इन्हें फादर ऑफ साइटोलॉजी कहते हैं। मृत कोशिकाओं को नेफ्रोसिस कहते हैं। ध्यान रखें, मृत कोशिकाओं को नेफ्रोसिस कहा जाता है। देखिए, आप में से जो भी लोग नए हो, फर्स्ट टाइम इस तरह का क्लास आप देख रहे हो, आप कोशिश करिएगा क्लास को रिपीट करके देख लेने का, आपके लिए अच्छा रहेगा।
रॉबर्ट ब्राउन ने अपनी कोशिका संबंधित खोजों का वर्णन माइक्रोग्राफिया पुस्तक में किया है। यह सवाल पहले बहुत बार पूछा गया है कि जो ये माइक्रोग्राफिया पुस्तक है यह किसके द्वारा लिखा गया है। देखिए, रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा एक पुस्तक लिखा गया है जिसका नाम है माइक्रोग्राफिया। सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज, जीवित कोशिका की खोज 1674 में एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने किया था। इन्हें फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं। स्लाइडेन एवं श्वान नाम आपने सुना होगा, इन्होंने कोशिका सिद्धांत दिया और कहा कि शरीर कोशिकाओं से बना है, अतः कोशिका शरीर की सबसे छोटी इकाई है। ध्यान रखें, स्लाइडेन और श्वान नामक जो वैज्ञानिक थे, इन्होंने कहा, इन्होंने सिद्धांत दिया कोशिका सिद्धांत, और इनमें कहा गया कि शरीर कोशिकाओं से मिलकर बना है, अतः कोशिका शरीर की सबसे छोटी इकाई है। सबसे छोटी कोशिका अगर पूछेगा माइक्रोप्लाज्मा होती है। सबसे छोटी कोशिका पूछा जाता है तो आपको माइक्रोप्लाज्मा बताना है। सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? माइक्रोप्लाज्मा। सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडा के रूप में आप जानते हो। सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र होती है, या इसे आप स्नायु कोशिका कहते हैं। मानव में सबसे बड़ी कोशिका पूछेगा तो ओवम यानी कि अंडाणु बताइएगा, और सबसे छोटी कोशिका पूछेगा तो आपको शुक्राणु बताना है। मोस्ट वीवीआई है, जब आपके सेट में यह क्वेश्चन रहता है तो काफ़ी लोग कंफ्यूज करते हैं। मानव में सबसे बड़ी कोशिका अंडाणु है, सबसे बड़ी कोशिका अंडाणु। सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? शुक्राणु। देखिए, तंत्रिका कोशिका में किसी भी प्रकार का विभाजन नहीं होता है। ध्यान रखें, तंत्रिका कोशिका में किसी भी प्रकार का विभाजन नहीं होता है, अतः यह क्षतिग्रस्त कोशिका को ठीक नहीं कर सकता। इसी कारण सर में चोट लगने से शीघ्र ही मृत्यु हो जाती है। सबसे तेजी से कोशिका विभाजन लीवर यानी कि जिगर यानी कि यकृत में होता है। यह अपने क्षतिग्रस्त कोशिकाओं को स्वतः ही ठीक कर लेता है। आशा है कि यहाँ तक आप अच्छे से समझ गए होंगे। कोशिका के अंग में आप यहाँ पे ध्यान रखें जीव द्रव। अगर पूछेगा इसकी खोज पुरकिंजे ने किया था। यह एक तरल गाढ़ा पदार्थ होता है। हैक्सले ने इसे जीवन का भौतिक आधार बताया। सभी जैविक क्रियाएं इसी द्रव के अंदर होती है। इसका 80% भाग जल का बना होता है। दो प्रकार का यह होता है, एक होता है कोशिका द्रव, दूसरा होता है केंद्रिका द्रव। कोशिका द्रव कोशिका को सूखने से बचाता है।
देखिए कोशिका झिल्ली सेल वॉल, यह सेलुलोज का बना होता है और केवल पादपों में पाया जाता है। यह पेड़ पौधे को सुरक्षा देता है। जीवाणु एक पादप होता है जिसकी कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी होती है। कवक की कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है। कोशिका झिल्ली यह जंतु तथा पादप दोनों में पाया जाता है। चलिए आगे आ जाइए, माइटोकॉन्ड्रिया को एक नज़र देखिए। इसकी खोज अल्टमैन ने किया था। माइटोकॉन्ड्रिया या इसे आप सूत्र कणिका कहते हो, इसकी खोज अल्टमैन ने किया था। यह ऑक्सी श्वसन होता है। यहाँ क्रेब्स चक्र चलता है जिसके फलस्वरूप एटीपी तथा ग्लूकोज बनते हैं और हमें ऊर्जा मिलती है। इसी कारण से इसे कोशिका का पावर हाउस या, या फिर आप शक्ति गृह कहते हैं। किसे? माइटोकॉन्ड्रिया को। चलिए अब जो देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है राइबोसोम, ठीक है, समझिए इसे। यह कोशिका के अंदर का सबसे छोटा अंग है। यह प्रोटीन का निर्माण करता है, अतः इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। और ये दो प्रकार का होता है, एक आपने सेवेंटी एस और एक आपने एट्टी एस जरूर सुना है। देखिए सेवेंटी एस यह हल्का होता है तथा प्राकृ-, प्राकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है। कौन सा? Seventy S. Seventy S क्या होता है? हल्का। यह प्राकैरियोटिक कोशिका में पाया जाता है। अब देखिए सेवेंटी तो हल्का होगा, एट्टी है ये भारी होगा। एट्टी एस राइबोसोम यह भारी होता है तथा यह यूकेरियोटिक कोशिका में पाया जाता है। इसे आप जरूर याद रख लीजिएगा। आ जाइए अब इंपॉर्टेंट अगर कोई पॉइंट है तो देखिए लाइसोसोम का नाम आपने सुना है। यह कोशिका के अंदर पाचन का कार्य करता है। इसके अंदर जल अपघटक यानी कि एंजाइम पाया जाता है। कोशिका के अंदर का कोई भी अंग यदि काम नहीं करता है तो यह उसको नष्ट कर देता है। कौन? लाइसोसोम। आपको ध्यान रख लेना है। जब पूरी कोशिका कार्य नहीं करती है तो यह कट जाता है, जिससे पूरी कोशिका नष्ट हो जाती है। अतः इसे आत्महत्या की थैली यानी कि एटम बम भी कहा जाता है। इसकी खोज डी डुवे ने किया था। देखिए आरबीसी के अंदर पूछा जाता है कि लाइसोसोम होता है या नहीं। आरबीसी के अंदर लाइसोसोम नहीं होता है। यह आरबीसी यानी कि मरने के बाद स्प्लीन यानी कि प्लीहा यानी कि तिल्ली में पाया जाता है, जिस कारण स्प्लीन को आरबीसी का कब्रिस्तान यानी कि कब्र कहा जाता है। केंद्रक, केंद्रक की खोज अगर पूछेगा तो रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। किसकी खोज? केंद्रक की खोज यानी कि न्यूक्लियस की खोज रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा किया गया था। यह कोशिका को नियंत्रित करता है, अतः इसे कोशिका का दिमाग कहते हैं। इसमें 80% प्रोटीन पाया जाता है। किसमें? केंद्रक में।
रस घानी समझिए, यह जल को संचित यानी कि स्टोर करके रखता है। यह जंतुओं में छोटा होता है किंतु पादपों में बहुत बड़ा होता है। लवक, यह पादपों का सबसे बड़ा कोशिकांग है। लवक पादपों का सबसे बड़ा कोशिकांग है। यह केवल पादपों में पाया जाता है। यह तीन प्रकार का होता है। यहाँ पे तीनों प्रकार दिए गए हैं, आप इसे देखिए, हरित, अवर्णित और वर्णित। हरित लवक को समझ लीजिए, जिसे आप क्लोरोप्लास्ट कहते हो। यह भोजन का निर्माण करता है। यह पत्ती तथा तने में पाया जाता है। कौन सा भाई? तो हरित लवक। अवर्णित लवक, यह भोजन का संग्रहण करता है। देखिए, हरित लवक भोजन का निर्माण करता है, अवर्णित लवक जो है भोजन का संग्रह करता है। यह जड़ तथा फल में पाया जाता है। तीसरा है आपका वर्णित लवक, यह रंग प्रदान करता है। जैसे टमाटर है, मिर्च है, इसमें लाइकोपेज, गाजर में आप जानते हो कैरोटीन, चुकंदर में बीटानोन होता है। फलों का पीला रंग जंतोफिल की वजह से होता है। प्राकेरियोटिक, इसमें कोशिका के सभी अंग नहीं पाए जाते हैं, इन्हें प्रारंभिक कोशिका कहते हैं। इसमें कोशिका झिल्ली, राइबोसोम यानी कि सेवेंटी एस पाया जाता है जो हल्का होता था, तथा शेष अंगों का अभाव देखा जाता है। यूकेरियोटिक, यह पूरी तरह से विकसित होती है। इनमें कोशिका के सभी अंग पाए जाते हैं। इसमें एट्टी एस जो भारी वाला भी आपने देखा था ना, राइबोसोम पाया जाता है। पादप कोशिकाओं का आकार चौकोर होता है। इसके अंदर का सबसे बड़ा अंग अगर पूछेगा तो प्लास्टिड होता है। यह भी सवाल पूछा गया है पहले। पादप कोशिकाओं का आकार चौकोर होता है और इनके अंदर का अगर सबसे बड़ा अंग पूछेगा तो आपको प्लास्टिड बताना होता है। इसका रसघानी यानी कि वैकलियस जो है ये बड़ा होता है। इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। जंतु कोशिकाएं गोल होती है, ध्यान रखें जंतु कोशिकाएं क्या होती है, गोल होती है। इसके अंदर का सबसे बड़ा अंग अगर पूछेगा तो केंद्रक आपको बता देना है। देखिए गुणसूत्र जिसे आप क्रोमोसोम कहते हो, मानव में यह तेईस जोड़ा यानी कि छियालीस की संख्या में होता है। इसकी खोज पूछा जाता है, वाल्डेयर ने किया था। इसके ऊपरी भाग को सैटेलाइट कहते हैं, इसके मध्य भाग को सेंट्रोमर कहते हैं, इसके निचले भाग को टेलोमर कहते हैं। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। गुणसूत्र के बारे में कह रहे हैं ना, इसकी खोज वाल्डेयर के द्वारा किया गया था। इसके ऊपरी भाग को सैटेलाइट, ऊपर यानी कि सैटेलाइट होता है, आप इसे ऐसे याद रखिए। मध्य यानी कि बीच वाले भाग में सेंट्रोमर, सेंटर, सेंटर किसे कहते हैं, जो बीच में होता है, तो मध्य वाले भाग को सेंट्रोमर कहते हैं। निचले भाग को क्या कहते हैं, टेलोमर, नीचे वाले भाग को टेलोमर।
इसके बीच में धागे के समान संरचना पाई जाती है जिसे आप एरेन कहते हो, अरान कहते हो, ठीक है। चलिए आ जाइए अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए। क्रोमोसोम केंद्रक के अंदर पाए जाते हैं। क्रोमोसोम के अंदर डीएनए होता है, डीएनए के अंदर जीन होता है, जीन पर माता-पिता के गुण पाए जाते हैं, अतः जीन ही आनुवंशिकता के आधार होते हैं। जीन न्यूक्लियोटाइड का बना होता है। जीन की खोज अगर पूछेगा जोहानसन के द्वारा किया गया था। अब यहाँ पे अगर आप देखना चाहें कुछ जीवों के क्रोमोसोम किसमें कितना होता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आपके पास यह नहीं हो तो स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। अब आ जाइए, डीएनए का पहला अवलोकन कार्ल्सबर्ग के द्वारा किया गया। डीएनए का प्रयोगशाला में हरविंद डीएनए को प्रयोगशाला में हरगोविंद खुराना ने देखा। डीएनए की संरचना डबल स्टैंडर्ड होती है, जिसकी की मॉडल वाटसन और क्रिक के द्वारा किया गया था, जिस कारण से इन्हें उन्नीस सौ बासठ में नोबेल प्राइज दिया जा चुका है। देखिए कोशिका विभाजन, सेल डिवीजन, एक कोशिका का टूटकर दो या अधिक कोशिका का निर्माण कर देना कोशिका विभाजन कहलाता है। जिस कोशिका का विभाजन होता है उसे मदर सेल कहते हैं तथा विभाजन के बाद बनने वाली नई कोशिका को डॉटर सेल कहा जाता है। सवाल इसी तरीके का आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। क्या आपको यह पहले से पता था कि जिस कोशिका का विभाजन होता है उसे मदर सेल और विभाजन के बाद जो नई कोशिका बनती है उसे डॉटर सेल कहते हैं? पता था तो अच्छी बात है, नहीं समझिए आपको मेहनत अभी और भी ज़्यादा करना है। जंतुओं में कोशिका विभाजन सेंट्रोसोम करता है। पादपों में कोशिका विभाजन सेल प्लेट के द्वारा होता है। कोशिका अगर पूछेगा पादप में कोशिका विभाजन किसके द्वारा, तो सेल प्लेट के द्वारा किया जाता है। कोशिका विभाजन तीन प्रकार से होता है, असूत्री, समसूत्री और अर्धसूत्री विभाजन। असूत्री, इसमें कोशिका दो भाग में टूटते हैं। समसूत्री, यह विभाजन कायिक कोशिका में होता है। और तीसरा जो आपका था अर्धसूत्री विभाजन, यह विभाजन केवल जनन कोशिका में होता है, इसमें क्रोमोसोम की संख्या घटकर आधी हो जाती है।
देखिए, आपने सिंड्रोम के बारे में सुना है ना अच्छे से, समझिए इसे। क्रोमोसोम में होने वाली अनियमितता को सिंड्रोम कहते हैं। इसके कारण शरीर में असमान लक्षण उभर जाते हैं, जिसमें आपका टर्नर है, क्लिनेफेल्टर सिंड्रोम है, डाउन सिंड्रोम है। आइए एक एक को समझ लेते हैं। टर्नर सिंड्रोम, इसमें क्रोमोसोम की संख्या 45 यानी कि 45 हो जाती है। यह केवल स्त्रियों में पाई जाती है। इसमें स्त्रियों का शरीर अविकसित होता है तथा उनमें बांझपन देखा जाता है। आपने अगर सेट लगाया होगा तो आपको यह भी सवाल देखने को मिला होगा, टर्नर सिंड्रोम किसमें होता है? ये होता है केवल स्त्रियों में। क्लिनेफेल्टर सिंड्रोम होता है, इसमें क्रोमोसोम की संख्या 47 हो जाती है, केवल यह पुरुषों में होता है। इसमें पुरुष क्या होता है, नपुंसक हो जाते हैं। यानी कि टर्नर की बात करेंगे लड़कियों में, क्लिनेफेल्टर का बात करेंगे तो ये पुरुषों में होता है। डाउन्स की बात करें, यह इसमें क्रोमोसोम की संख्या 47 यानी कि 47 हो जाती है। यह मेल और फीमेल दोनों में हो सकता है। इसमें शरीर जो है बेडोल हो जाता है, जीभ तथा होठ मोटा हो जाता है, मनुष्य मंद बुद्धि हो सकता है। ऐसे व्यक्ति को मंगोलाइड कहते हैं। ठीक है, डाउन सिंड्रोम में ये सारी घटनाएं होती है। एक है पटाऊ सिंड्रोम, इसमें क्रोमोसोम की संख्या 47 हो जाती है। यह मेल और फीमेल दोनों में होता है। इसमें व्यक्ति मंदबुद्धि का होता है और उसके ऊपर का होठ कटा होता है। ये हो गया आपका पटाऊ सिंड्रोम। यानी कि देखिए पटाऊ में भी अगर क्रोमोसोम की संख्या पूछेगा 47, डाउन्स में भी 47 है, क्लिनेफेल्टर में भी 47 है। बस एक महिलाओं में पाए जाने वाला टर्नर सिंड्रोम में क्रोमोसोम की संख्या होता है 45, 45। देखिए अब यहाँ पे चलिए अब आ जाइए वन लाइनर पर, जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और इसके बाद लगाएंगे टेस्ट। वनस्पति विज्ञान का साधारण तौर पर स्वीकार किए जाने वाला वर्गीकरण किस वैज्ञानिक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? नाम था एकलर। वह कौन सी रचना है जिसे जीवन की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कहते हैं? कोशिका। वह कौन सी रचना है जिसे जीवन की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कहते हैं? तो वह है कोशिका। कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था कोशिका की खोज। सबसे छोटी कोशिकाएं कोशिका जो है यह किसकी बनी होती है? माइकोप्लाज्म गैलीसेप्टिकस की। सबसे छोटी कोशिका किसकी बनी होती है? तो माइकोप्लाज्म गैलीसेप्टिकस की बनी होती है। जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण है उत्परिवर्तन। पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न होती है कोशिका भित्ति के कारण। किस कोशिकांग की कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहते हैं? लाइसोसोम को।
यूकेरियोटिक कोशिका की कोशिका भित्ति किस पदार्थ की बनी होती है? सेलुलोज की। यूकेरियोटिक कोशिका की कोशिका भित्ति किस पदार्थ की? सेलुलोज की बनी होती है। आत्महत्या की थैली लाइसोसोम होता है। पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न होता है कोशिका भित्ति के वजह से। जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण है उत्परिवर्तन। प्राकैरियोटिक कोशिकाओं में किस प्रकार का कोशिका विभाजन पाया जाता है? असूची कोशिका विभाजन बताइएगा। क्रोमोसोम की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? वाल्डेयर ने किया था क्रोमोसोम की खोज। प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया में कौन सा कोशिकांग भाग लेता है? राइबोसोम भाग लेता है। प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया में कौन सा कोशिका पूछेगा तो आपको राइबोसोम बताना है। कोशिका विभाजन की खोज सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने किया था? फ्लेमिंग ने किया था। कोशिका विभाजन की खोज सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने? तो फ्लेमिंग ने किया था। समसूत्री विभाजन किन कोशिकाओं में पाया जाता है? या ना कायिक कहिए या फिर दैहिक कोशिका में पाया जाता है। समसूत्री विभाजन किन कोशिका में पाया जाता है? तो कायिक या फिर आप दैहिक कोशिका कहते हैं इसी में। वृद्धि उप अवस्था किस कोशिका विभाजन में पाई जाती है? समसूची कोशिका विभाजन में, ध्यान रखिएगा। अर्धसूत्री कोशिका विभाजन की खोज सबसे पहले वीजमैन ने की थी, लेकिन इसका सबसे पहला विस्तृत अध्ययन किस वैज्ञानिक ने किया था? इसके लिए आपको ट्रांस ट्रांसवर्गर बताना होता है। अर्धसूत्री कोशिका विभाजन किस प्रकार की कोशिकाओं में पाया जाता है? जनन कोशिकाओं में। अर्धसूत्री कोशिका विभाजन किस प्रकार की कोशिकाओं में पाया जाता है? जनन कोशिकाओं में। क्रॉसिंग ओवर नामक घटना किस कोशिका विभाजन में पाई जाती है? अर्धसूत्री कोशिका विभाजन में। किस कोशिका विभाजन में सेंट्रोमियर का विभाजन होता है? समसूत्री कोशिका विभाजन में। कह रहा है किस कोशिका विभाजन में सेंट्रोमियर का विभाजन होता है? तो इसके लिए आपको समसूत्री कोशिका विभाजन बताना है। टर्मिनलाइजेशन नामक घटना अर्धसूत्री विभाजन की किस अवस्था में पाई जाती है? द्विपट अवस्था में। टर्मिनलाइजेशन का जो घटना है या अर्धसूत्री विभाजन पूछ रहा है किस किस अवस्था में पाया जाता है? तो द्विपट अवस्था में। कौन सा कोशिका विभाजन जैव विकास में सहायता करता है? अर्धसूत्री कोशिका विभाजन। कौन सा कोशिका विभाजन जैव विकास में सहायता करता है? अर्धसूत्री कोशिका विभाजन बताना है। अर्धसूत्री कोशिका विभाजन में सबसे पहले किस कोशिकांग का विभाजन होता है या केंद्रक का होता है? लसिका कोशिका बनती है तिल्ली में। प्लाज्मा झिल्ली बनी हुई है प्रोटीन व लिपिड से। प्लाज्मा झिल्ली बनी हुई है किससे? प्रोटीन और लिपिड से। कार्क क्या होता है? एक पदार्थ है जो वृक्ष की छाल से प्राप्त किया जाता है।
कोशिका की सबसे बाहरी परत प्लाज्मा झिल्ली है, जो कोशिका के घटकों को बाहरी पर्यावरण से अलग करती है। यही पदार्थ को, यही पदार्थों को कह रहा है अंदर या बाहर आने जाने से रोकती है, प्लाज्मा झिल्ली है। अमीबा की कोशिका की विशिष्टता है, वह अपना आकार बदलती रहती है। अमीबा की कोशिका की विशिष्टता यानी कि खासियत क्या है? खासियत है कि यह ना अपना आकार बदलते रहते हैं। कोशिका में केंद्रक किसने और कब खोजा था? रॉबर्ट ब्राउन ने सन 1831 में कोशिका में केंद्रक को खोजा था। जैविक पदार्थ को जीवद्रव नाम किसने और कब दिया? तो पुरकंजे के द्वारा अठारह सौ उनचालीस में दिया गया था। जैव पदार्थ में जीवद्रव नाम अगर पूछेगा तो पुरकंजे के द्वारा अठारह सौ उनचालीस में दिया गया था। डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। डीएनए का फुल फॉर्म, डीएनए का फुल फॉर्म डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। माता पिता के गुण संतान में किस रूप में पाए जाते हैं? क्रोमोसोम के रूप में। देखिए, माता पिता के गुण के बारे में पूछेगा तो बताइएगा क्रोमोसोम में अनुवांशिक गुण होते हैं जो माता पिता से डीएनए अणु के रूप में अगली संतान में जाते हैं। जीन क्या है? डीएनए के क्रियात्मक खंड को जीन कहते हैं। कोशिका द्रव क्या है? प्लाज्मा झिल्ली के अंदर कोशिका द्रव एक तरल पदार्थ है जिसमें अनेक विशिष्ट कोशिका के घटक होते हैं। कोशिका द्रव तथा केंद्रक को मिलाकर ये जीवद्रव बनता है। कोशिका सिद्धांत की खोज किसने किया था? तो स्लीडेन ने 1838 में और श्वान ने अठारह सौ उनचालीस में किया था। पत्ते में छोटे छोटे हरे कण क्या कहलाते हैं? यहाँ पे क्या लिखा है, क्या कहलाते हैं? क्लोरोप्लास्ट होता है। पत्ते में छोटे छोटे जो हरे कण होते हैं वो क्लोरोप्लास्ट है। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद है क्रेब्स चक्र। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद कौन सा है? क्रेब्स चक्र है। जैव कोशिका वह भाग है जो पावर हाउस कहलाता है, माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा। लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं, छिपकली में लिंग गुणसूत्र नहीं होता है। कोशिका में केंद्रक के अलावा किस कोशिकांग में डीएनए होता है? माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा यहाँ पे सही जवाब। यहाँ तक आपने वन लाइनर को देखा। अब आपके लिए यहाँ पे है वस्तुनिष्ठ प्रश्न। जैसा कि आपको बताया जा चुका था 150 प्लस यहाँ से वस्तुनिष्ठ प्रश्न को देखने वाले हैं। क्लास को ध्यान से देखिएगा, जिसका भी जवाब नहीं पता हो याद करने की कोशिश करिएगा। बार बार देखने से अच्छा है कि एक बार आप अच्छे से क्लास को देख लें और जो भी क्वेश्चन हार्ड है उस पर अपना पकड़ बना लें।
जीवों की मूलभूत संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है ए राइट आंसर कोशिका। जीवों की मूलभूत और संरचनात्मक और क्रियात्मक अगर पूछेगा इकाई क्या है, कोशिका होता है। कोशिका के अध्ययन को कहते हैं साइटोलॉजी। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। कोशिका विज्ञान के जनक कहे जाते हैं रॉबर्ट हुक को। कोशिका विज्ञान के जनक अगर पूछेगा तो Robert Hooke A right answer है। सभी जीव इन सब में से किसके बने होते हैं? सभी जीव कोशिका के बने होते हैं। किसके बने होते हैं? कोशिका के। फिर से सवाल है कोशिका की खोज किसने किया? फिर से आपको ए रॉबर्ट हुक के द्वारा कोशिका की खोज की गई थी। रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज कब की थी बताएं? यहाँ पे हो जाएगा सोलह सौ पैंसठ, यानी कि D right answer. Robert Hooke के द्वारा कोशिका की खोज की गई थी वर्ष सोलह सौ पैंसठ में। रॉबर्ट हुक ने कोशिका को सबसे पहले किस चीज़ में देखा था? ए राइट आंसर हो जाएगा कार्क में। सबसे पहले कार्क में, ए सही जवाब है। कोशिका एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है छोटा कमरा। कोशिका एक लैटिन शब्द है और इसका अर्थ क्या होता है? छोटा कमरा। माइक्रोग्राफिया पुस्तक के लेखक का नाम A right answer Robert Hooke है। माइक्रोग्राफिया पुस्तक के लेखक कौन है? रॉबर्ट हुक हैं। एक जीवित कोशिका की खोज किसने किया? बी राइट आंसर ल्यूवेनहॉक के द्वारा। एक जीवित कोशिका की खोज ल्यूवेनहॉक के द्वारा किया गया था। कोशिका सिद्धांत किसने दिया? ए राइट आंसर स्लेडन और स्वान के द्वारा दिया गया था कोशिका सिद्धांत। कोशिका सिद्धांत किसने दिया? स्लेडन और स्वान ने। कोशिका में जीव द्रव की खोज किसने किया? कोशिका में अगर जीव द्रव की खोज पूछेगा तो डोजार्डिन के द्वारा किया गया था। कोशिका में जीव द्रव की खोज डोजार्डिन ने किया था। किसने कहा कि कोशिका विभाजित होती है और नई कोशिकाओं का निर्माण पूर्व स्थित कोशिकाओं के विभाजन से होती है? यहाँ पे आपको बी राइट आंसर टिक करना है, रुडोल्फ विर्चो के द्वारा। कोशिका विभाजित होती है और नई कोशिकाओं का निर्माण पूर्व स्थित कोशिकाओं के विभाजन से होता है। ये ना रुडोल्फ विर्चो के द्वारा कही गई बात है। ओमनिस सोलुला, ओमनिस सेलुला ई सेलुला किसने कहा? यहाँ पे आपको बी राइट आंसर टिक करना है, रुडोल्फ विर्चो के द्वारा कहा गया था। जंतु कोशिका का बाह्य आवरण है, यहाँ पे आपको ए टिक करना है, कोशिका झिल्ली होता है। कोश, जंतु कोशिका का बाह्य आवरण जो है ना कोशिका झिल्ली, ए राइट आंसर बता देना है।
नंबर सिक्सटीन, पादप कोशिका की बाह्य आवरण है। बी राइट आंसर कोशिका भित्ति होता है। इन सब में से क्या है? तो यहाँ पे आप समझिए ए हो जाएगा कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति पादप कोशिका में होती है किंतु जंतु कोशिका में नहीं होती है। जीव द्रव में सबसे अधिक पाया जाता है। ए राइट आंसर जल। जीव द्रव में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? तो जल पाया जाता है। प्राकैरियोटिक कोशिका में उपस्थित होता है। बी राइट आंसर राइबोसोम। प्राकैरियोटिक कोशिका में क्या उपस्थित होता है? राइबोसोम। सभी प्राकैरियोटिक कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है। इन सब में से किसको छोड़कर? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, माइकोप्लाज्म को छोड़कर। सभी प्राकैरियोटिक कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है माइकोप्लाज्मा को छोड़ करके। निम्न में से किसमें अनुवांशिक पदार्थ नग्न है? यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा जीवाणु कोशिका में। निम्न में से कौन प्राकैरियोटिक कोशिका का उदाहरण नहीं है? देखिए जीवाणु प्राकैरियोटिक कोशिका का उदाहरण है, माइकोप्लाज्म भी है, साइनोबैक्टीरिया भी है, अमीबा जो है ना ये प्राकैरियोटिक कोशिका का उदाहरण नहीं है। यूकैरियोटिक कोशिकाएं पाई जाती है कहाँ पर? डी राइट आंसर होगा, क्योंकि ना प्रोटिस्ट में, पादप में, जंतु में, सभी में पाई जाती है। डी राइट आंसर यहाँ पे ठीक करेंगे। नंबर ट्वेंटी फोर, इन सब में से क्या है जो केवल पादप कोशिका में ही पाए जाते हैं, जंतु कोशिका में नहीं? देखिए कोशिका भित्ति, प्लास्टिड और हरित लवक पादप कोशिका में पाए जाते हैं, ध्यान रखेंगे। यहाँ पे क्या पूछा है कि केवल पादप कोशिका में ही पाए जाते हैं, हाँ ठीक है। जंतु कोशिका में अनुपस्थित होता है, माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित रहता है, लाइसोसोम रहता है, गोल्जिकाय रहता है, प्लास्टिड अनुपस्थित रहता है। डी राइट आंसर हो जाएगा कोशिका भित्ति अनुपस्थित है जंतु में, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब। कोशिका भित्ति को सबसे पहले किसने देखा? रॉबर्ट हुक के द्वारा कोशिका भित्ति को सबसे पहले देखा गया। शैवालों की कोशिका भित्ति मुख्य रूप से इन सब में से किसकी बनी होती है? ए राइट आंसर सेलुलोज की बनी होती है। पादप के कोशिका भित्ति में पाई जाती है सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज और पैक्टिन। पादप के कोशिका भित्ति में सेल्यूलोज, पैक्टिन और हेमीसेल्यूलोज सभी यहाँ पे पाए जाते हैं। नंबर थर्टी, कोशिका भित्ति में उपस्थित पदार्थ और उसके कार्य के संदर्भ में कह रहे हैं कि गलत कथन को चुनिए, कौन सा यहाँ पे गलत है? तो यहाँ पे आपको नंबर थर्टी का राइट आंसर हो जाएगा लिग्निन के लिए मजबूती सही है, क्यूटिन के लिए जल ह्रास से बचाना सही है, सुबेरिन जल संवाहक यहाँ पे संवहन गलत दिया हुआ है। नंबर सी हो जाएगा। कोशिका झिल्ली मुख्यतः बनी होती है किसकी? प्रोटीन और लिपिड से बनी होती है कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली नॉर्मली किसका? प्रोटीन और लिपिड का बना होता है। कौन वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली है? यहाँ पे आपको ए टिक करना है, कोशिका झिल्ली। निम्न में से कौन है जो वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली है? कोशिका झिल्ली। थर्टी टू का बता देना है ए राइट आंसर। इनमें से क्या, यहाँ पे आप समझ लीजिए, विसरण और परासरण प्रक्रिया के द्वारा पदार्थ कोशिका झिल्ली के आर पार आते जाते हैं। जल के अणु की गति जब वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली से हो तो उसे क्या कहते हैं? उसे परासरण कहते हैं। यहाँ पे बी राइट आंसर है। प्लाज्मा झिल्ली की रचना को केवल इन सब में से किसमें देख सकते हैं? थर्टी फाइव का हो जाएगा इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से। प्लाज्मा झिल्ली को की रचना को ना इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से देखा जा सकता है। जीव द्रव किसका सम्मिलित रूप है? कोशिका द्रव और केंद्रक का होता है। थर्टी सिक्स का सी राइट आंसर हो जाएगा। जीव द्रव किसका सम्मिलित रूप है? कोशिका द्रव और केंद्रक का है। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने किया? आपको पता है अच्छे से, ए राइट आंसर हो जाएगा। नहीं, थर्टी सेवन का क्या पूछा? माइटोकॉन्ड्रिया की खोज, हाँ कोलिकर यहाँ पे हो जाएगा सही जवाब। माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने दिया? नाम पूछेगा तो आपको बी बताना है, बेंडा के द्वारा दिया गया था। क्रेब्स चक्र की घटनाएं कहाँ पर होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। क्रेब्स चक्र की घटनाएं कहाँ पर? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। निम्न अभिक्रिया में बताइए, देखिए पायरुवेट से जल प्लस कार्बन डाइऑक्साइड प्लस ऊर्जा एटीपी हो जाएगा सी माइटोकॉन्ड्रिया। कोशिका का शक्तिगृह किसे कहा जाता है? कोशिका का शक्तिगृह माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं, सी सही जवाब। निम्न में से किसमें कोशिका को घुला देने या नष्ट कर देने की क्षमता होती है? लाइसोसोम में होती है। कह रहे हैं निम्न में से किसमें कोशिका को घुला देने या नष्ट कर देने की क्षमता होती है? लाइसोसोम में होती है। लाइसोसोम की खोज किसने किया? डी डुवे के द्वारा लाइसोसोम की खोज की गई थी। लाइसोसोम को इन सब में से क्या कहा जाता है? पाचक थैली, आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहते हैं। निम्न में से कौन रंगहीन लवक हैं? ए राइट आंसर ल्यूकोप्लास्ट हो जाएगा सही जवाब।
जिस क्रोमोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक होता है उसे क्या कहते हैं? 46 का बी क्लोरोप्लास्ट हो जाएगा राइट आंसर। जिस क्रोमोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक होता है उसे क्लोरोप्लास्ट कहते हैं। कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? क्लोरोप्लास्ट को। पत्तियों का पीला रंग किसके वजह से होता है? कैरोटिनोइड के वजह से होता है पत्तियों का पीला रंग। पर्णहरित में कौन से धातु उपस्थित होते हैं? मैग्नीशियम रहता है पर्णहरित में मैग्नीशियम धातु। नंबर 50 का यहाँ पे ल्यूकोप्लास्ट में स्टार्च, तेल और प्रोटीन जैसे पदार्थ संचित होते हैं, ध्यान रखिएगा। किसमें? ल्यूकोप्लास्ट में स्टार्च, तेल और प्रोटीन जैसे पदार्थ रहता है। राइबोसोम के संदर्भ में गलत कथन कौन सा है? इसकी खोज पैलेड ने किया था। यह प्रोटीन और आरएनए का बना होता है, यह केंद्रक में बनता है, इसे संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के द्वारा भी देखा जा सकता है। गलत है, डी राइट आंसर हो जाएगा। राइबोसोम को इन सब में से क्या कहते हैं? 52 का डी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ना प्रोटीन फैक्ट्री, कोशिका के अंदर कोशिकांग और पैलाडे कण के नाम से आप जानते हो राइबोसोम को। इनमें से क्या है जो प्राकैरियोटिक और यूकैरियोटिक दोनों कोशिकाओं में पाया जाता है? बी राइट आंसर राइबोसोम हो जाएगा। कोशिका में प्रोटीन का निर्माण कौन करता है? डी राइट आंसर राइबोसोम। कोशिका में प्रोटीन का निर्माण राइबोसोम करता है। अंतः अंतःप्रद्रव्यी जलिका अनुपस्थित है, यहाँ पे हो जाएगा लाल रक्त कोशिका में, सी से बी सही जवाब। खुरदरी अंतः द्रविका द्रव्य जलिका के साथ कह रहा है इन सब में से लगे होते हैं, बी राइट आंसर हो जाएगा राइबोसोम। अंतःप्रद्रव्यी जलिका की खोज किसने किया था? 57 का सही जवाब है ए पोर्टर के द्वारा। अंतःप्रद्रव्यी जलिका की खोज पोर्टर ने किया। गोल्जी उपकरण की खोज किसने किया? कैमिलो गोल्जी ने। देखिए गोल्जी उपकरण की खोज कैमिलो गोल्जी के द्वारा किया गया। ई आर में संश्लेषित पदार्थ इन सब में से पैक लिए जाते हैं। 59 का डी राइट आंसर हो जाएगा गोल्जी उपकरण में। लाइसोसोम का निर्माण कौन करता है? गोल्जी उपकरण करता है लाइसोसोम का निर्माण। गोल्जी उपकरण का कार्य नहीं है।
देखिए गोल्जी उपकरण का कार्य में ना जटिल शक्कर का निर्माण करना, लाइसोसोम का निर्माण करना, कोशिका भित्ति और झिल्ली के निर्माण में भाग लेना होता है गोल्जी उपकरण का कार्य। राइबोसोम का निर्माण करना नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। पादप कोशिका का सबसे बड़ा कोशिकांग है 62 का बी राइट आंसर रसधानी होता है। पादप कोशिका का सबसे बड़ा कोशिकांग रसधानी होगा। किसी कोशिका में सबसे छोटा कोशिकांग होता है माइटोकॉन्ड्रिया। किसी कोशिका में सबसे छोटा कोशिकांग माइटोकॉन्ड्रिया होता है। जंतु कोशिका में सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा है? डी राइट आंसर केंद्रक। जंतु कोशिका में सबसे बड़ा कोशिकांग केंद्रक है। निम्न में से कौन स्तनधारी के लाल रक्त कोशिका में अनुपस्थित होता है? लाइसोसोम, गोल्जी उपकरण और माइटोकॉन्ड्रिया। कह रहे हैं निम्न में से कौन है, कौन सा है? लाइसोसोम है, गोल्जी उपकरण है और माइटोकॉन्ड्रिया है जो लाल रक्त कोशिका में अनुपस्थित होता है। निम्न में से कौन पादपों में गोल्जी उपकरण है? डिक्टियोसोम हो जाएगा सही जवाब। निम्न में से कौन पादपों में गोल्जी उपकरण डिक्टियोसोम बता दीजिएगा। टोनोप्लास्ट इन सब में से किसके चारों ओर एक झिल्ली है? 67 का सी राइट आंसर राजधानी हो जाएगा। देखिए तारक याय केवल जंतु कोशिका में पाई जाती है। सवाल पूछा जाता है तारक काय, तो बताइएगा केवल जंतु कोशिका में ये पाई जाती है। सेंट्रोसोम की खोज किसने किया था? सेंट्रोसोम की खोज ऑप्शन नंबर ए बैंडेन के द्वारा किया गया था। इन सब में से बताइए क्या है, तो यहाँ पे आप समझ लीजिए कोशिका विभाजन बताइएगा। कोशिका विभाजन में सेंट्रोसोम का महत्वपूर्ण भूमिका होता है। नंबर 71 पादप कोशिका। पादप कोशिका में रसधानियाँ बहुत बड़ी होती है। रसधानियाँ किसमें बहुत बड़ी होती है? पादप कोशिका में। कोशिका का ट्रैफिक पुलिस किसे कहते हैं? गोल्जी उपकरण को कहते हैं। कोशिका का ट्रैफिक पुलिस अगर पूछेगा तो गोल्जी उपकरण को कहते हैं। निम्न में से कौन एक राजधानी का कार्य नहीं है? सी राइट आंसर यह माइटोकॉन्ड्रिया के लिए प्रोटीन का निर्माण करता है हो जाएगा। राजधानी का कार्य यह नहीं है। बाद बाकी राजधानी पादप कोशिका में दृढ़ता प्रदान करता है। राजधानी जो है ना प्रोटीन, शुगर, अम्ल इन सबको स्टोर करता है और एक कोशीय जीव में यह अतिरिक्त पानी और अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। कौन सा? तो रसधानी।
कोशिका का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? कोशिका का मस्तिष्क कहते हैं ऑप्शन नंबर डी केंद्रक को। कोशिका में केंद्रक की खोज किसने किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने किया था कोशिका में केंद्रक की खोज। निम्न में से किसमें वास्तविक केंद्रक का अभाव है? तो यहाँ पे आपको 76 का टिक करना होगा बी, माइकोप्लाज्मा में वास्तविक केंद्रक का अभाव होता है। नंबर 77, केंद्रक द्रव में महीन धागे की जाल जैसे संरचना पाई जाती है जिसे कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा क्रेमो क्रोमेटीन, क्रोमेटीन कहा जाता है। डीएनए का फुल फॉर्म बताइए क्या है? Option number A right answer हो जाएगा। डीऑक्सी डीऑक्सी न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। Number 79, DNA plus histone protein मिलकर क्या बनता है? तो यहाँ पे आपको न्यूक्लियोसोम कहिए, क्रोमेटीन कहिए, गुणसूत्र कहिए, ऑप्शन नंबर डी आपको बताना है इनमें से सभी। कोशिका विभाजन के समय क्रोमेटीन इन सब में से संगठित हो जाता है। यहाँ पे आपको सी राइट आंसर टिक करना है, गुणसूत्र में संगठित हो जाता है कोशिका विभाजन के समय क्रोमेटीन। गुणसूत्र की खोज किसने किया था? A right answer Hofmeister के द्वारा गुणसूत्र की खोज की गई थी। इन सब में से किसके अणु के कोशिका के निर्माण एवं संगठन की सभी सूचनाएं होती है? सही जवाब हो जाएगा ए राइट आंसर डीएनए की। निम्न में से किसे आनुवांशिकी का वाहक कहा जाता है? 83 का सी राइट आंसर हो जाएगा गुणसूत्र को अनुवांशिकी का वाहक कहा जाता है। डीएनए के क्रियात्मक खंड को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर बी डीएनए के क्रियात्मक खंड को जीन कहते हैं। यहाँ पे 85 का सही जवाब देखने के लिए आप पहले से देख लीजिए। देखिए इन सब में से हो जाएगा डीएनए और जीन। अब इसे समझिए, डीएनए और जीन। डीएनए को अनुवांशिक पदार्थ और जीन अनुवांशिक इकाई कहते हैं, याद रखिएगा ना। आ जाइए 86 पर। निम्न में से कौन सा एक गुणसूत्र का भाग नहीं है? 86 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, सेंट्रोसोम गुणसूत्र का भाग नहीं है। गुणसूत्र में क्रोमेटिड्स यानी कि अर्ध गुणसूत्र जिस बिंदु पर संलग्न होते हैं उसे क्या कहा जाता है? उसे कहते हैं ऑप्शन नंबर सी सेंट्रोमियर कहते हैं। गुणसूत्र में क्रोमे क्रोमेटिड्स यानी कि अर्ध गुणसूत्र जिस बिंदु पर संलग्न होते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे सेंट्रोमियर कहा जाता है। साइटोकाइनेसिस का अर्थ कोशिका द्रव का विभाजन होता है। साइटोकाइनेसिस का अर्थ कोशिका द्रव का विभाजन होता है। कैरियोकाइनेसिस का अर्थ केंद्रक का विभाजन, ए राइट आंसर होगा। इन सब में से बताइए किसमें, तो यहाँ पे आप समझ लीजिए, समसूत्री विभाजन में एक कोशिका विभाजित होकर दो संतति कोशिका का निर्माण करते हैं। ध्यान रखें, समसूत्री विभाजन में एक कोशिका विभाजित होकर दो संतति कोशिका का निर्माण करते हैं। इन सब में से किसमें एक कोशिका विभाजित होकर चार संतति कोशिका का निर्माण करते हैं। चार वाला पूछा, अर्धसूत्री विभाजन यहाँ पे बताना है। दो के लिए पूछेगा, दो का मतलब आपको सम याद रखना है। चार के लिए अगर पूछेगा चार संतति तो आपको अर्धसूत्री विभाजन याद रख लेना है। 92 शुक्राणु और अंडा बनाने वाले कोशिका को छोड़कर हमारे शरीर में सभी कोशिका समसूत्री विभाजन करते हैं। एक कोशिका जिसमें गुणसूत्र की संख्या टू एन है, समसूत्री विभाजन के बाद गुणसूत्र के बाद गुणसूत्र की संख्या कितनी हो जाएगी? यहाँ पे आपको भी बताना है, टू एन ही हो जाएगा। मानवों के लिए यहाँ पे सही जवाब है युग्मनज में छियालीस गुणसूत्र गुणसूत्र होते हैं। निम्न में से कौन समसूत्री विभाजन का एक चरण नहीं है? देखिए, प्रोफेज, मेटाफेज और एनाफेज समसूत्री विभाजन का एक चरण में आता है, लेकिन डिप्लोटीन यहाँ पे ध्यान रखिएगा नहीं आता है। इन सब में से बताइए, देखिए यहाँ पे टेलोफेज समसूत्री कोशिका विभाजन का अंतिम चरण होता है, याद रख लीजिएगा। 97 पर आइए, कोशिका के समसूत्री विभाजन में केंद्रक झिल्ली और कोशिकांग गायब हो जाते हैं। कहाँ पर? प्रोफेज में। कोशिका के समसूत्री विभाजन में केंद्रक झिल्ली और कोशिकांग गायब हो जाते हैं, ये राइट आंसर प्रोफेज में। 98 पर आ जाइए, समसूत्री विभाजन के किस चरण में गुणसूत्र मध्य रेखा पर स्थित होते हैं? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मेटाफेज में। देखिए समसूत्री विभाजन के किस चरण में, तो मेटाफेज वाले चरण में गुणसूत्र मध्य रेखा पर स्थित होता है। समसूत्री विभाजन के किस चरण में गुणसूत्र की संख्या दोगुनी हो जाती है? यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर सी बताना है, एनफेज में। समसूत्री विभाजन के किस चरण में? एनफेज चरण में गुणसूत्र की संख्या दोगुनी हो जाती है। कोशिका के समसूत्री विभाजन में केंद्रक झिल्ली और कोशिकांग पुनः प्रकट हो जाते हैं। टेलोफेज में कोशिका के समसूत्री विभाजन में केंद्रक झिल्ली और कोशिकांग पुनः प्रकट होते हैं टेली टेलोफेज में। नंबर 101, समसूत्री विभाजन वन के बाद गुणसूत्र की संख्या आधी हो जाती है, याद रखिए। नंबर 102, तंत्रिका कोशिका कभी विभाजित नहीं होती है। 103, माइटोकॉन्ड्रिया और लवक के पास अपना राइबोसोम और डीएनए होता है। माइटोकॉन्ड्रिया और लवक के पास अपना राइबोसोम और डीएनए होता है। दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग है, वह यहाँ पे डी राइट आंसर माइटोकॉन्ड्रिया होगा। दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग माइटोकॉन्ड्रिया है। झिल्ली रहित कोशिकांग है, ऑप्शन नंबर आपको डी टिक करना है, राइबोसोम। झिल्ली रहित कोशिकांग राइबोसोम, डी राइट आंसर है। नंबर 106 पर आइए और बताइए। तो यहाँ पे देखिए, जीवाणु, नील हरित शैवाल और माइकोप्लाज्म में सभी झिल्ली युक्त कोशिकांग अनुपस्थित होते हैं, सही जवाब है। नंबर 107, मानव कोशिका के संदर्भ में सही संदर्भ में का एक सही कथन को यहाँ पे चुनिए। तो देखिए, सबसे लंबी कोशिका आपने अभी देखा था, तंत्रिका तंत्र होता है सबसे लंबी, सबसे छोटी शुक्राणु और सबसे बड़ी कोशिका पूछेगा तो मादा अंडा होता है। सबसे बड़ी कोशिका है, सबसे बड़ी कोशिका होता है ऑप्शन नंबर बी, शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ा क्या होता है, कोशिका होता है। इन सब में से क्या है, तो यहाँ पे आप 109 को समझ लीजिए। यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका जो बी है ना, माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका है। एक तंत्रिका कोशिका की लंबाई कितना तक हो सकती है, यहाँ पे आपको ए राइट आंसर, एक तंत्रिका कोशिका की लंबाई 1 मीटर तक हो सकती है। चलिए यहाँ पे अब 111 का राइट आंसर बताइए। देखिए, 19वीं सदी को कोशिका विज्ञान का क्लासिकल काल कहा जाता है। किस सदी को? 19वीं सदी को। लवक की खोज किसने किया था? लवक की खोज ऑप्शन नंबर ए हेकल के द्वारा। केंद्रक में केंद्रिका की खोज किसने किया था? सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए फोंटाना के द्वारा केंद्रक में केंद्रिका की खोज की गई थी। कुत्ते में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? कुत्ते में सी हो जाएगा 46। आलू में गुणसूत्र की संख्या होती है 115 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, आलू में होता है 48। भारतीय कोशिका विज्ञान के जनक कहे जाते हैं अरुण कुमार को। भारतीय कोशिका विज्ञान के जनक के नाम से आप जानते हो। नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? माइटोकॉन्ड्रिया, डी राइट आंसर है। सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, बी राइट आंसर क्लोरोप्लास्ट में।
निम्न में से कौन सा कथन कह रहा है सही है? देखिए, विषाणु सम एकल तंतु आरएनए अणु के बने होते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो आपका सी है ना, ये कथन बिल्कुल सही है। साधारण मानव में गुणसूत्र होते हैं कितने? चलिए 120 काफ़ी इजी क्वेश्चन है, जिनको भी जवाब पता हो कमेंट करके बताइए। मानव में गुणसूत्र की संख्या कितने होती है? मानव शरीर की कोशिकाओं में पाए जाने वाले गुणसूत्र जोड़ों की संख्या कितनी है? यहाँ पे बता देने पर तो फिर आप समझ ही जाएंगे, है ना। दोनों सवाल एक ही है, यहाँ पे जोड़ा में पूछा और यहाँ पे संख्या में पूछा। आप यहाँ पे संख्या में बताइएगा कमेंट करके। जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण क्या है? 122 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, उत्परिवर्तन। जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण उत्परिवर्तन है। निम्न में से किसमें लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं? यहाँ पे आपको छिपकली में बता देना है, लिंग गुणसूत्र नहीं होता है। 124 पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न होता है? कोशिका भित्ति के रूप में भिन्न होता है। जंतु कोशिका में निम्न में से क्या अनुपस्थित होता है? जंतु कोशिका में सेल्यूलोज की कोशिका भित्ति अनुपस्थित होती है। जैव कोशिका का कौन सा भाग पावर हाउस कहलाता है? माइटोकॉन्ड्रिया, सी राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है, बी राइट आंसर है। कोशिका का शक्ति स्रोत होता है, बी राइट आंसर माइटोकॉन्ड्रिया। कोशिका का शक्ति स्रोत माइटोकॉन्ड्रिया होता है। प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है? प्लाज्मा झिल्ली होती है मतलब किसकी बनी होती है? तो प्रोटीन और लिपिड की बनी होती है। प्रोटीन संश्लेषण में निम्न कोशिकांगों में में किनकी भूमिका सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? यहाँ पे आपको बी टिक करना है, अंतः द्रव द्रव बीजलिका और राइबोसोम की। मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है? तो यहाँ पे आपको बताना है तिल्ली में। मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिका बनती है? तिल्ली में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 132, स्तंभ कोशिका अनुसंधान के क्षेत्र में नवीनतम विकास के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार करिए। यहाँ पे विचार करने के लिए किस तरह से दिया हुआ है? अच्छा, कौन सा कथन कह रहा है कि सही है? सही कथन को चुनना है तो यहाँ पर आ जाइए।
ऑप्शन नंबर थर्ड को देखिए, स्तंभ कोशिकाएं वस्तुतः अंतःकाल तक स्वयं ही पात्र संजीवित हो सकती है, यह कथन आपका सही है। और आपका चौथा वाला कथन भी सही है। भारतीय अनुसंधान केंद्रों के कुछ केंद्रों ने कुछ कोशिका रेखाओं को कोशिका रेखाओं का भी सृजन किया जिन्हें इस प्रकार के ऊतकों में विकसित किया जा सकता है। तीसरा और चौथा कथन सही है। ऑप्शन नंबर टी ठीक करिएगा। आईएएस में पूछा गया सवाल था यह। निम्न में से कौन सा कथन प्राणियों में स्तंभ कोशिकाओं के प्रत्यारोपण के संदर्भ में असत्य यानी कि गलत है? ये प्राणी में जीवन भर स्वयं गुणन करते हैं, यह सही है। स्तंभ कोशिका के प्रत्यारोपण मतलब ट्रांसप्लांट के बारे में कहा। ये अंगों के क्षतिग्रस्त ऊतकों की मरम्मत करती है। ये एक या अधिक प्रकार की विशिष्ट कोशिकाओं को बनाने की क्षमता रखती है। ये केवल भ्रूण में पाई जाती है, यह बात गलत है। प्रक्रमित कोशिका मृत्यु के कोशिका कोशिकीय और आणविक नियंत्रण को कहते हैं, क्या कहते हैं? ए राइट आंसर एमोप्टिस कहते हैं। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद है 135 का राइट आंसर क्रेब्स चक्र हो जाएगा। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाले जो पद है क्रेब्स चक्र है। निम्नलिखित में से किसकी कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है? विषाणु यानी कि वायरस वाले वायरस की कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है, ध्यान रखें। कोशिका का शक्ति स्रोत होता है, सही जवाब है माइटोकॉन्ड्रिया बी। डीएनए की खोज किसने किया था? जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक के द्वारा डीएनए की खोज की गई थी। संवहनी यानी कि वैस्कुलर पौधों में पानी ऊपर किससे जाता है? ये ना पानी जाता है जाइलम टिश्यू के थ्रू। D right answer. पुरुष जीन संघटक संगठन होता है X Y, B right answer. प्रयोगशाला में सबसे पहले डीएनए का संश्लेषण किसने किया? हरविंद खुराना ने। तना काट आमतौर पर किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है? गन्ना के लिए। बी राइट आंसर है। यहाँ पे ध्यान दें, 80% से अधिक सेल में पाए जाने वाला पदार्थ है कौन सा? नंबर 143 का सही जवाब हो जाएगा डी जल। 80% से अधिक सेल में पाए जाने वाला पदार्थ जल बताना है। मानवों को पहचान को सुनिश्चित करने के लिए जैव प्रौद्योगिकी आधारित अत्याधुनिक तकनीक को काम में लाया जाता है। सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, डीएनए और फिंगरप्रिंट का। निम्नलिखित में से कौन जीवन की आधारभूत इकाई है? ए राइट आंसर कोशिका। जीवन की आधारभूत इकाई कोशिका है। जंतु एवं पादपों में नई कोशिका का निर्माण होता है। डी राइट आंसर हो जाएगा। पूर्व स्थित कोशिकाओं के विभाजन से झिल्ली रहित अंगक राइबोसोम मिलते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर करना होगा सी टिक दोनों कोशिकाओं में। पौधों में प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक प्रकाशीय ऊर्जा को किस लवक द्वारा संचित किया जाता है? हरित लवक के द्वारा। देखिए पौधों में प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक प्रकाशीय ऊर्जा को किस लवक के द्वारा संचित किया जाता है? हरित लवक के द्वारा। 148 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। 49 को देखिए, मानव शरीर के किस कोशिकांग में प्रोटीन का संश्लेषण होता है? मानव शरीर के किस कोशिकांग में कह रहा है प्रोटीन का संश्लेषण होता है? राइबोसोम में होता है, बी राइट आंसर। मानव शरीर के राइबोसोम कोशिकांग में प्रोटीन का संश्लेषण होता है। जैव कोशिका में निम्न में से अनुपस्थित होता है। अनुपस्थित में आपको माइटोकॉन्ड्रिया, केंद्र नहीं। जैव कोशिका में अनुपस्थित अगर पूछे, सेलुलोज की कोशिका भित्ति अनुपस्थित होती है, ध्यान रखिएगा। 151 डीएनए की श्रृंखलाएं बंधी होती है। यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी टिक करना है, हाइड्रोजन बंध से। देखिए डीएनए की श्रृंखलाएं बंधी होती है हाइड्रोजन बंध से। लास्ट क्वेश्चन है, डीएनए बहुलक है, डीएनए बहुलक है किसका? ए राइट आंसर हो जाएगा न्यूक्लियोटाइड्स का होता है। डीएनए बहुलक है न्यूक्लियोटाइड्स का, ए राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स अभी आपने सेल टॉपिक से 152 क्वेश्चंस को देखा, साथ ही साथ आपने वन लाइनर को भी देखा और जो एक्स्ट्रा फैक्ट था यानी कि थ्योरी था उसे भी आपने देखा। आशा करता हूँ क्लास आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर आपको इस तरीके का और भी क्लास देखना हो तो आप प्लेलिस्ट आकर ज़रूर चेक करिएगा। प्रैक्टिस सेट आपके लिए काफ़ी सारा bihar daroga का है, उसे भी आप लोग ज़रूर देखें।